हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए फैक्टराइजेशन चैप्टर से एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ और इसको हम फैक्टराइज करेंगे, देखेंगे इसका क्या सॉल्यूशन आएगा। तो वीडियो को आप अंत तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा, ठीक है, ताकि आपको सही से जानकारी मिल पाए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए two x square plus x minus five hundred twenty eight, सिर्फ आप लोग इसको देखकर ही घबरा रहे हो, है इसमें कुछ नहीं। जनरली क्या होता है कि हमारी एक स्टैंडर्ड quadratic equation होती है a x square plus b x plus c is equal to zero. तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर ए की वैल्यू जो है वो टू है और बी की वैल्यू कुछ है दिख नहीं रहा है तो वन होगा, और जो सी की वैल्यू है वो कितना है, वो ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी एट है। तो अभी क्या है कि इस क्वेश्चन में हम सबसे पहले फाइंड करते हैं प्रोडक्ट ऑफ ए सी। क्या फाइंड करते हैं? प्रोडक्ट ऑफ ए सी फाइंड करते हैं। फिर यहाँ पर हम फाइंड करते हैं b is equal to b one plus minus b two. B one क्या है और बी टू क्या है? बी वन बी टू दो फैक्टर होंगे ए सी के। इस प्रकार से फाइंड करेंगे कि ये जो बी वन और इंटू बी टू है वो इक्वल टू हो जाए ए सी के। किसके इक्वल हो जाए? ए सी के इक्वल हो जाए, ठीक है। तो, तो यहाँ पर हम ये दो कंडीशंस वेरीफाई करेंगे, ठीक है। आप लोगों को बात बराबर आ रही हो तो एक बार कमेंट कर दीजिए, क्योंकि मुझे लगता है थोड़ा बहुत ठीक है। यहाँ पर ये हम लगाएं वैल्यू फाइंड करेंगे और एसी को प्रोडक्ट वेरीफाई करा के देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले प्रोडक्ट ऑफ एसी होगा कितना, देखो ए की वैल्यू टू है और बी की सी की वैल्यू कितनी है फाइव ट्वेंटी एट। तो एसी का मतलब क्या है कि five two eight multiply by two. ये जितना भी काम है ना ये आपको अपने मन में करना है। किसमें करना है? ये काम आपको अपने मन में करना है। तो टू एट जा सिक्सटीन, वन कैरी, टू टू जा फोर, वन फाइव, टू फाइव जा टेन, कितना आ जाएगा वन जीरो फाइव सिक्स आ जाएगा प्रोडक्ट ऑफ एसी। फिर क्या होगा, फिर हम यहाँ पर वन जीरो फाइव सिक्स को प्राइम फैक्टोराइज करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे कि टू फाइव जा टेन, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, फिर टू से करेंगे टू टू जा फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फोर जा एट, ठीक है। फिर टू से करेंगे तो टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, और फिर टू से करेंगे टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, अगेन टू से करेंगे टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, और अब थ्री से करेंगे थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, और अब इलेवन से करेंगे, ठीक है। अब इतना करने के बाद में ये जो हमारे फैक्टर हैं इनका हम ऐसे दो नंबरों का ग्रुप बनाएंगे कि जिसको मल्टीप्लाई करने, ऐड करने पे या सब्ट्रैक्ट करने पे बी आ जाए। बी मीन्स कितना आ जाए, बी मीन्स वन आ जाए। तो, तो देखो इसमें हम इनको एक साथ ले लेंगे, जो दो वाले नंबर हैं इनको एक साथ ले लेंगे। कैसे? Two into two into two into two into two, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, टू जा थर्टी टू। और ये जो थ्री इंटू इलेवन है इनको एक साथ ले लेंगे तो यहाँ से कितना बन जाएगा, थर्टी थ्री बन जाएगा। यानी कि एक फैक्टर हमारा बनेगा क्या, बी बी टू बनेगा थर्टी थ्री और बी टू बनेगा, बी वन बनेगा थर्टी टू। यहाँ से पता चल गया कि थर्टी थ्री और थर्टी टू एक फैक्टर होंगे। कैसे पता चल गया, देखो जब आप इसको यहाँ पे रखोगे कि B one plus minus B two, इसको आप बी वन मान लीजिए और इसको आप बी टू, ठीक है, तो यहाँ से थर्टी थ्री माइनस थर्टी टू करोगे तो आ जाएगा वन, जो कि पहली कंडीशन को वेरीफाई कर रहा है। दूसरी कंडीशन ये है कि जब आप थर्टी थ्री को मल्टीप्लाई करोगे थर्टी टू में तो प्रोडक्ट ऑफ एसी के इक्वल आ जाएगा। प्रोडक्ट ऑफ एसी कितना है, वन जीरो फाइव सिक्स है, ठीक है। ये जितना भी काम है ये आप रफ में करोगे या अपने मन में करोगे, इसको इधर लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो चलो फिर अब हमें एक बार क्या मिल गया, थर्टी थ्री और थर्टी टू मिल गया, तो वो हम यहाँ पे रख देंगे बी के प्लेस पर, यानी कि ये तो ऐसे ही रहेगा two x square plus b यहाँ पर है तो यहाँ पर आ जाएगा थर्टी थ्री माइनस थर्टी टू, बाकी चीज़ें सेम रहेंगी। ये जो वैल्यू है थर्टी थ्री माइनस थर्टी टू वो हमने वन के प्लेस पे रख दिया, यहाँ पर वन है वो लिखा नहीं है, ठीक है, यहाँ पर वन होता है। तो अब क्या आ जाएगा, तो ये हो जाएगा two x square plus thirty three x minus thirty two x minus five two eight is equal to zero. अभी आप ध्यान से देखो यहाँ पर ना और लिखा जाता है, क्या लिखा जाता है, और, क्योंकि यहाँ पर इक्वल टू साइन लगा हुआ है। अब हमें कॉमन लेना है, क्या करना है, कॉमन। देखो ऐसे दो का ग्रुप बना लेंगे और ऐसे दो का ग्रुप बना लेंगे, इनमें से हम कॉमन लेंगे। तो ये टू है और ये थर्टी थ्री है, टू का मल्टीपल है नहीं तो यहाँ पर नंबर कॉमन नहीं होगा। एक्स स्क्वायर है और एक्स है तो सिर्फ और सिर्फ एक्स कॉमन होगा। तो देखो यहाँ पर टू रहेगा और एक एक्स कम हो जाएगा तो एक एक्स रहेगा, थर्टी थ्री रहेगा और एक्स निकल जाएगा तो वो नहीं रहेगा। जब भी तीसरे स्टेप में माइनस साइन आता है तो माइनस साइन को जरूर कॉमन लीजिए। अब एक चीज समझो, यहाँ पर यहाँ पे तो टू आ रहा है और यहाँ पे थर्टी टू आ रहा है, तो हमें कैसे पता चलेगा क्या कॉमन लें कि टू आ जाए। तो इस थर्टी टू में यहाँ पे जो भी नंबर होगा यहाँ से डिवाइड कर देंगे तो टू सिक्सटीन जा कितना हो जाएगा थर्टी टू, यानी हमें पता चल गया कि ये कॉमन लेना है। कितना कॉमन लेना है, सिक्सटीन कॉमन लेना है। तो जब हम सिक्सटीन कॉमन लेंगे तब क्या हो जाएगा, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, एक्स कॉमन ले नहीं रहे हैं तो वो ऐसे ही रहेगा।
माइनस साइन तो आपने कॉमन कर लिया ना, तो ये माइनस साइन प्लस हो जाएगा। जब 16 को 528 में डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर थर्टी टू थर्टी थ्री आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 33 आ जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। अगर किसी बच्चे को अब भी दिक्कत है कि ये 16 जो 528 है वो 33 कैसे हो गया, देखो कॉमन लेने का मतलब होता है कि इस नंबर से इसमें डिवाइड कर दो, मतलब 528 में 16 से डिवाइड कर दो, तो जब डिवाइड करोगे तो पहले तो 3 टाइम्स जाएगा, कितना होगा 48, और यहाँ पर कितना बच जाएगा 4, और ये कितना हो जाएगा 8, 16 थ्री जा 48। तो आपने देखा कि यहाँ पे 0 हो गया, यानी कितनी बार गया, 33 बार गया। ये तो हो गया साधारण तरीका, लेकिन इसका दूसरा तरीका क्या होगा, देखो जनरली जो यहाँ पर आता है वही यहाँ पर आना चाहिए, जो यहाँ पर आता है वही यहाँ पर आना चाहिए। क्यों? क्योंकि कॉमन लेना ही होता है। तो अगर आपने सब कुछ सही सॉल्व किया होगा तो यहाँ पर वही आएगा जो यहाँ पर है। तो अभी हमारा यहाँ तक आ गया। अब क्या करें, अब देखो two x plus thirty three, two x plus thirty three दोनों तरफ है, तो ये कॉमन हो सकता है, तो two x plus thirty three common ले लेंगे। तो यहाँ पे कितना बचेगा, देखो यहाँ से x बच जाएगा और यहाँ से माइनस सिक्सटीन बच जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। तो ये तो हमारा फर्स्ट फैक्टर हुआ और ये हमारा सेकंड फैक्टर हुआ। क्या चीज, ये हमारा फर्स्ट फैक्टर हुआ और ये हमारा सेकंड फैक्टर हुआ। यहाँ तक हमारा फैक्टराइजेशन डन हो गया। अब हमें फाइंड करना होता है जीरोज, यानी कि सॉल्यूशन। क्या फाइंड करना होता है, जीरोज फाइंड करना होता है, यानी कि सॉल्यूशन फाइंड करना होता है। तो वो भी देख लीजिए हम सॉल्यूशन कैसे फाइंड करेंगे। अब देखो कभी भी अगर एक तरफ जीरो है तो या तो एक ये वैल्यू जीरो होगी या फिर ये वैल्यू जीरो होगी, इन दोनों में से कोई एक वैल्यू जीरो होगी। तो जैसे मान लेता हूं मैं पहले ये वाली वैल्यू जीरो है, either two x plus thirty three is equal to zero. मैं मानता हूं कि ये जो two x plus thirty three है वो जीरो के इक्वल है, तो क्या होगा कि थर्टी थ्री उधर जाएगा, two x is equal to minus thirty three, और फिर एक्स को जब अकेला करेंगे तो minus thirty three upon two हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू। तो एक तो जीरो ये हो जाएगा, यानी कि एक वैल्यू ये हो जाएगी, या फिर आर ये वाली वैल्यू को मानते हैं कि जीरो के इक्वल होगी, तब क्या होगा, तो x minus sixteen is equal to zero, x को उधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, plus sixteen, x is equal to plus sixteen. तो यानी कि जो जीरोज होगा वो होगा minus thirty three by two और सिक्सटीन होगा, दो जीरो जिसके आएंगे। So the zeros of two x square plus x minus five hundred twenty eight is equal to zero are Minus thirty three by two comma sixteen. तो ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। उम्मीद करता हूँ वीडियो की लेंथ थोड़ी बड़ी हो गई है, पर मैंने इसको एक एक चीज़ को समझाने की कोशिश किया है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।